सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Pyare Gamer और आज के इस video में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आपने मेरा गेम प्ले देखा होगा फुल मैप का और आपने देखा होगा कि मैं कितने अच्छे drag headshot मारता हूं। एंड बहुत सारे बंदे कमेंट करते हैं कि drag headshot मारने की tips and tricks लेके आओ। मैं शॉर्ट रेंज में, मिड रेंज में एंड लॉन्ग रेंज में, सारे रेंज में मैं इजीली drag headshot मार देता हूँ, रोटेशन drag headshot मार देता हूँ। तो दोस्तों आज बस इन्हीं drag headshot के, रोटेशन drag headshot के आपको tips and trick देने वाला हूँ, सेटिंग बताने वाला हूँ और जो मेरे खुद के एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों onetapheadshot आप मार लेते हो, बहुत सही। Drag headshot मारने में प्रॉब्लम जा रही है या onetapheadshot मारने में भी प्रॉब्लम जा रही है, तो इस video को लास्ट तक जरूर देखो, आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। यहाँ पर आपको इस video में मैंने बताया है कि किस प्रकार से drag headshot मारना है, रोटेशन drag headshot मारना है, शॉर्ट रेंज में, मिड रेंज में, लॉन्ग रेंज में। कोई भी नॉन स्टॉप फायर वाली गन जैसे कि AR gun, AK47, X M eight, M four A one, SCAR and short range की गन जैसे कि mp40 और SMG वाली जितनी भी गन है, ठीक है, इन गनों से drag headshot मारने का tips and trick मैं इस video में देने वाला हूं। तो दोस्तों video में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, like ज़रूर करना इस video को, चैनल को subscribe कर डालना। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के।
तो दोस्तों drag headshot मारने के लिए आपको कुछ सेटिंग को पहले फॉलो करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर बेसिक में तो उतना ज़्यादा खास नहीं है, क्लियर चेक कर लो, ठीक है। सेंसिटिविटी अपने डिवाइस के हिसाब से, ठीक है। अभी मैंने 200 की सेंसिटिविटी रखे रखा है, जर्नल में 200, रेड डॉट में 100, 2x में 100 है, 4x में 100 है एंड स्नाइपर का 55 करके रखा है। अभी स्नाइपर का उतना अच्छा सेंसिटिविटी मैंने खोजा नहीं है क्योंकि अभी पता नहीं कुछ तो अनबैलेंस हो रहा है, ठीक है। कंट्रोल्स में चल जाते हैं, लेफ्ट फायर बटन ऑलवेज में, hold fire to scope on, quick switch, quick reload, ठीक है। और जितने भी आपको सेटिंग दिख रही होगी इनको आपको कर लेना है फॉलो, ठीक है, कॉपी कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर कस्टम एचयूडी में देख सकते हो, कस्टम एचयूडी आपको कुछ इस प्रकार की रखनी है, ठीक है। कुछ इस प्रकार की कस्टम एचयूडी है जो कि थ्री फिंगर गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छी है। स्विच कर सकते हैं fire, run, scope, jump, crouch and fire, okay. And कुछ सेटिंग ग्राफिक्स की जो कि आप देख सकते हो, ग्राफिक्स मैक्स में हाई रेस, ग्राफिक्स से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है headshot में। अच्छी ग्राफिक्स होगी, अच्छा डिवाइस होगा तो अच्छे headshot लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो सारी ग्राफिक्स देख सकते हो। एंड उसके बाद उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है कोई भी सेटिंग आपकी गेम प्ले में, ठीक है, कोई भी सेटिंग मैटर नहीं करता है, ठीक है। headshot में मैंने जितने भी सेटिंग बताया है उन्हीं सेटिंग को आपको फॉलो करना है। तो दोस्तों ये जो आपको drag headshot मैं आपको बता रहा हूँ वो आप AR वाली गन से भी मार सकते हो या SMG वाली गन से भी मार सकते हो। जैसे कि SMG में आती है mp40, UMP और MP5, P90।
and काफ़ी सारी गन थॉमसन वगैरह। एंड AR वाली गन में जैसे कि ak47 हो गया एंड स्कार हो गया, एम फोर ए वन हो गया एंड एक्स एम एट हो गया, इस टाइप की AR वाली गन। कोई भी गन से headshot मारने के लिए आपको काफ़ी सारे रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। सबसे पहला आता है डिस्टेंस। ओके, क्या आप मिड डिस्टेंस में हो या शॉर्ट डिस्टेंस में हो, शॉर्ट रेंज में हो या फिर बहुत ज़्यादा लॉन्ग रेंज में हो, जैसे कि उतनी दूर में, ठीक है। यहाँ से ये पुतले देखो कितनी दूर है, तो इसको हम लॉन्ग रेंज कहेंगे। ओके, एंड जब हम बंदे के इतने करीब रहते हैं इसको हम शॉर्ट रेंज कहेंगे। ओके, एंड जब मैं इनसे थोड़ा सा इतना दूर चल जाता हूँ तो इसको मिड रेंज कहेंगे, ठीक है। तो रेंज बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करता है आपके headshot मारने में, drag headshot मारने में। जैसे कि पास में बंदा है, मैं ड्रैग करूंगा तो headshot लगेगा ही नहीं। देखो मैं कितना ज़्यादा ड्रैग कर रहा हूँ, देखो, ओके, देखो नहीं लग रहा है, एक दो headshot लगेंगे, बाकी नहीं लगेंगे, ओनली येलो लगेगा। लेकिन यहीं पे मैं थोड़े मिड में जाता हूं एंड उतना ही ड्रैग करता हूं जैसे अभी मैंने किया था, headshot लग रहा है, मैं उतना ही ड्रैग कर रहा हूं, headshot लग रहा है, मैं उतना ही ड्रैग कर रहा हूं जितना मैं वहां पे था और तब कर रहा था। और इतनी दूर में आप शॉर्ट रेंज की गन यूज मत करो, लॉन्ग रेंज में आप AR वाली गन यूज करो। जैसे कि इतनी दूर में AR वाली गन हम यूज कर सकते हैं एंड सिंपल सा हम ड्रैग करके headshot मार सकते हैं। तो दोस्तों देखा मैंने आपको short range, mid range and long range का डिफरेंस आपको समझाया, लेकिन इसमें भी आपको एक और डिफरेंस और उसके अंदर एक और डिफरेंस समझना पड़ेगा। जैसे कि इतने पास में ड्रैग करने में headshot नहीं लग रहा है, तो हम कैसे करें तो drag headshot लगेगा। तो दोस्तों उसके लिए आपको रोटेशन ड्रैग मारना पड़ेगा, ठीक है। रोटेशन ड्रैग किस प्रकार का होता है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि इतने शॉर्ट रेंज में बंदा है तो जो फायर बटन है उसको हम नीचे ले जाएंगे एंड कुछ इस प्रकार से उसको रोटेट करके ऊपर की ओर ले जाएंगे, ठीक है। फिर से एक और मैं बताता हूँ, कुछ इस प्रकार से नीचे करके एंड रोटेट करके ऊपर, बट इसको थोड़ा सा हम तेजी से करेंगे कि आपको headshot लगे। देखो ये देखो, मैं इतनी शॉर्ट रेंज से भी इस बंदे को headshot मार रहा हूँ। प्रॉपर पूरे headshot नहीं लगते दोस्तों, ठीक है, एक दो बॉडी लगता है, लेकिन यदि आप शॉर्ट रेंज में रोटेशन drag headshot मारोगे तो हेड लगेगा ही लगेगा। इसमें भी आपको और क्या करना पड़ेगा, शॉर्ट रेंज में headshot मारने के लिए आपको करना पड़ेगा एम को फॉलो। ये जो वाइट एम है एनिमी के बॉडी में होना चाहिए, ना कि वाइट एम होना चाहिए। बॉडी में रहेगा रेड एम आएगा, बॉडी से हटके रहेगा तो वाइट एम आएगा। आप कोई भी पोजीशन में हो और मैं कभी भी headshot मारता हूँ तो दोस्तों देख सकते हो रेड एम आता है तभी मैं गोली चलाता हूँ। जैसे कि ये हो गया, रेड एम आया headshot लगा, रेड एम आया headshot लगा, देखो रेड एम आया headshot लगा, रेड एम आया headshot लगा। हमेशा आप ड्रैग करो या वन टाइम मारो तो जो एम है वाइट एम, उसको एनिमी के ऊपर ले जाके उसको रेड करना, उसके बाद आप ड्रैग करोगे, रोटेशन ड्रैग करोगे, आपके headshot लगेंगे ही लगेंगे। एंड इसमें भी आपको काफी कुछ करना पड़ता है। देखो मैंने सबसे पहले रेड एम लगा लिया, ओके, मुझे पता है कि मैं इसके शॉर्ट रेंज में हूँ एंड मुझे यहाँ रोटेशन मारना है, तो रोटेशन भी आपको थोड़ा तेजी से करना पड़ेगा, यदि आराम से करोगे तो नहीं लगेगा। तो उसके लिए भी आपको तेजी, धीमा और मीडियम इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे शॉर्ट रेंज में काफी तेजी से करना पड़ता है एंड मिड रेंज में आप उतना ज्यादा रोटेट नहीं भी करोगे तो इजीली headshot लग जाते हैं, ठीक है। उतना ज्यादा यदि रोटेट नहीं भी करोगे तो इजीली headshot लग जाते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत रोटेट करना पड़ता है। लेकिन लॉन्ग रेंज में आपको सिंपल सा ड्रैग करना है, वो भी हल्का सा। देखो हल्का सा कैसे, देखो इस प्रकार से हल्का सा, हल्का सा, देखो हल्का, ठीक है, इतना हल्का आपको ड्रैग करना है, नहीं तो बंदा उतना दूर है और आप इतना तेजी से ड्रैग करोगे तो देखो गोली कहाँ जा रही है, हवा में जा रही है और एक भी गोली नहीं लग रही। लेकिन उतने दूर बंदा और मैंने बहुत आराम से ड्रैग किया, headshot लगा, आराम से ड्रैग किया, headshot लगा, आराम से ड्रैग किया, headshot लगा। एंड कुछ बॉडी भी लगते हैं, लेकिन headshot लगने के जो चांस है काफी ज्यादा हो जाते हैं। देख सकते हो दोस्तों कुछ इस प्रकार से, ओके। एंड इसमें एक और सिचुएशन होती है क्लोज रेंज में, शॉर्ट रेंज में एंड लॉन्ग रेंज में, कि एनिमी यदि मूवमेंट कर रहा है, लेफ्ट राइट भाग रहा है, तो उसके लिए कैसे की जाए, ठीक है। तो यदि एनिमी राइट से लेफ्ट जा रहा है तो आपको रोटेट करके, कुछ रोटेट करके आपको राइट में ले जाना है। जैसे कि यहाँ पर एनिमी है, समझो एक तरीके से यहाँ पे एनिमी है, एनिमी लेफ्ट को जा रहा है, तो रोटेट करके हमको लेफ्ट की ओर ले जाना है, ठीक है। ऐसा रोटेट करके लेफ्ट की ओर ले जाना है। यदि एनिमी राइट को जा रहा है तो ऐसा रोटेट करके राइट को ओर ले जाना है, ठीक है, इस प्रकार से। तो उसका रिजल्ट कुछ इस प्रकार से आएगा, जैसे कि देख सकते हो दोस्तों, headshot लगा, ओके, headshot लगा, देखो देखो headshot लगा, headshot लगा।
तो दोस्तों इन बातों का भी आपको बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। जैसे कि मैंने आपको बताया, यदि बंदा लेफ्ट जा रहा है तो लेफ्ट ड्रैग करना है, रोटेशन वाला, शॉर्ट रेंज की बात कर रहा हूं मैं, और बंदा राइट जा रहा है तो रोटेशन करके राइट ड्रैग करना है। लेकिन यदि mid range and long range में एनिमी रहे तो आपको सिंपल सा ड्रैग करना है। यदि बंदा राइट की तरफ जा रहा है तो आपको सिंपल सा राइट की तरफ ड्रैग करना है, यदि लेफ्ट की तरफ जा रहा है तो लेफ्ट की तरफ ड्रैग करना है। कुछ इस प्रकार से, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है एंड अभी भी बता रहा हूँ। दोस्तों यदि आपके पास स्कोप वाली गन है और स्कोप से आपको headshot मारना है तो उसमें रोटेशन ड्रैग नहीं लगता है। कोई भी गन में रोटेशन ड्रैग नहीं लगता है। हाँ लगता है सो सिर्फ ड्रैग, तो कुछ इस प्रकार से आपको तेजी से ड्रैग करना पड़ेगा, इस प्रकार से आपको तेजी से ड्रैग करना पड़ेगा। देखो बंदा किधर भी रहे स्कोप ऑन करके बस ड्रैग करना है, स्कोप ऑन करके ओनली ड्रैग करना है, तो ऑटोमेटिक headshot लगते हैं। देखो headshot लगा, headshot लगा, headshot लगा। तो समझे पांडे जी, यदि शॉर्ट रेंज में बंदा है, मिड रेंज में, लॉन्ग रेंज में, और यदि आपके पास स्कोप वाली गन है और आप स्कोप से फायर कर रहे हो, वैसे तो शॉर्ट रेंज में स्कोप ऑन नहीं करोगे क्योंकि आप बेवकूफ़ नहीं हो, लॉन्ग रेंज में ही करोगे या मिड रेंज में करोगे। तो आपको दोस्तों सिर्फ ड्रैग करना है, ठीक है, सिर्फ ड्रैग करोगे तो headshot लगेंगे, ठीक है, ड्रैग करोगे तो headshot लगेंगे। यहाँ पर इनको पुतले को मारना काफ़ी मुश्किल रहता है, लेकिन एनिमी को मारना काफ़ी आसान रहता है। देखो लॉन्ग रेंज में कुछ इस प्रकार से स्कोप को ऑन करके आप ओनली ड्रैग करके headshot मार सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि शॉर्ट रेंज में, मिड रेंज में एंड लॉन्ग रेंज में किस प्रकार से आपको ड्रैग करना है, डिस्टेंस कैसे फॉलो करना है, किस प्रकार से रोटेट करना है, किस प्रकार से ड्रैग करना है, कितनी तेजी से ड्रैग करना है, ये सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। I hope कि ये video आपको पसंद आई होगी। लाइक जरूर करना इस video को दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर डालना एंड बाजू वाला बेल कॉल पे सेट कर डालना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।